हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका। कैसे हो आप लोग? चलो सब अच्छे से मस्त रहिए, खुश रहिए, अपने परिवार के साथ व्यस्त रहिए। आज हम बनाएंगे बिस्किट जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती हैं फ्रेंड्स, और बनाना इसे बहुत आसान है। मार्केट जैसे बिस्किट जब हम घर में बना सकते हैं तो क्यों ना बनाया जाए। इजी सी रेसिपी है फ्रेंड्स, खाने में बहुत मज़ेदार है। इसे आप स्टोर कर कर काफ़ी समय के लिए रख भी सकते हैं। तो चलिए बना लेते हैं। यहाँ ना ले लेंगे हम आटा या फिर मैदा, या फिर आटा और मैदा दोनों ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो कटोरी ले लिया है, तो आप एक कटोरी मैदा या एक कटोरी आटा भी ले सकते हैं। और डाल देंगे इसमें सूजी। आधा कटोरी हमें सूजी लेना है। सूजी आपकी मोटी वाली हो या पतली वाली हो, कोई भी सूजी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो अब क्या करना है, इसे मिला लेना है। सूजी की मात्रा को ना ज़्यादा मत रखिएगा, आधा कटोरी बहुत है, बल्कि आधा कटोरी से कम हो जाए तो तब भी चलेगा। तो अब क्या करना है, थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे इसमें और डालेंगे इसमें हम नारियल का बुरादा, जिसे हम डेसिडेट कोकोनट भी बोलते हैं, वो इसमें हम डाल देंगे। तो ये हमने आधा कटोरी डालना है। इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि जब हम मार्केट वाले देखो, अगर अपने bakery wale biscuit खाते हैं तो उसमें नारियल का ना टेस्ट रहता है, तो वही टेस्ट आपको इसमें मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो स्किप मत कीजिएगा, ज़रूर डालिएगा। और अब डाल देंगे यहाँ चीनी। चीनी मैंने यहाँ आधा कटोरी ली है, तो मीठा आप अपने हिसाब से डालिएगा, लेकिन वैसे बिस्किट में मीठा कम ही अच्छा लगता है। तो चीनी को मैंने पीस लिया था, फिर इसका इस्तेमाल किया है। अब इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है ताकि ये अच्छे से मिल जाए और इसका टेस्ट दुगना हो जाए। तो देखिए अब थोड़ा सा डालेंगे इसमें नमक, जो हमारा सिंपल नमक होता है, साधारण नमक, वही डाला है। चुटकी भर नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं। और फिर डालेंगे इसमें कलौंजी, जिसे हम मिगरैल भी बोलते हैं, तो इसको भी हम डाल देंगे थोड़ा सा। तो बिस्किट में ये सब चीज़ें ना बहुत टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है और खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगता है। इसकी जगह ना आप अजवाइन, जीरा ये भी डाल सकते हैं। तो अब लेंगे इसमें हम दो चम्मच तेल। तो रिफाइंड तेल का मैंने यहाँ इस्तेमाल किया, आप यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो रिफाइंड तेल सिर्फ दो चम्मच ली है। और अब क्या करना है, हमें आटे को अच्छे से इस तेल में मोइन करना है, यानी कि जो मोइन हमारा अच्छे से लगा होना चाहिए फ्रेंड्स। तो ये जो बिस्किट है इसमें आपको ब्रेक करने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर आपके पास ओवन भी नहीं है ना, तब भी इसको आप बना सकते हैं फ्रेंड्स, और कोई भी कमी आपको नज़र नहीं आएगी इसके टेस्ट में। ऐसा लगेगा जैसे आप बाजारी बिस्किट खा रहे हैं। तो देखिए अब पानी लेना है आपको और पानी से ना इस आटे को गूंदना है। तो गूंदना क्या, हमें थोड़ा ठीक ठाक से गूंदिएगा, मतलब काफ़ी ढीला नहीं होना चाहिए। तो गूंद करना इसे अच्छे से मसल मसल के इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। पाँच से ज़्यादा हो जाए तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पाँच मिनट ज़रूर छोड़िएगा, क्योंकि सूजी है ना, सूजी को थोड़ा सा फूलने के लिए समय चाहिए होता है, तभी हमारे बिस्कुट भी काफ़ी खस्ता और अच्छे से मोटे मोटे फूल कर आएंगे।
तो देखिए यहाँ पर हमने कढ़ाई ले ली है और डालेंगे इसमें तेल। तेल हम यहाँ कम ही लेंगे, ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि हमें फ्राई नहीं करना है, सिर्फ तेल में थोड़ा थोड़ा सा इसे हमें सेकना है। तो देखिए आटे को मैंने पाँच मिनट बाद देखा तो अच्छे से फूल भी गया है और अच्छे से ये मतलब एडजस्ट हो चुका है। तो अब थोड़ा सा इसको मसल लेंगे अच्छे से और मसलने के बाद इसको हम ना क्या करेंगे, दो भाग में डिवाइड कर लेंगे फ्रेंड्स। तो आपने क्या करना है, आप इसको तीन भाग में भी डिवाइड कर सकते हैं। जैसे हम मार्केट के बिस्किट खाते हैं तो आप उसकी मोटाई को जानते होंगे ना, उस हिसाब से आप इसको बेलिएगा कि आपको कितना मोटाई बिस्किट की रखनी है। तो देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, बेलन से लेकर इसको बेल लेंगे और थोड़ा बड़ा बेलेंगे जिस हिसाब से आप मोटाई इसकी रखनी चाहती हैं। तो देखिए मैंने बेल लिया है और अब क्या करेंगे, एक गिलास ले लेंगे या फिर एक कटोरी लीजिएगा या फिर एक कटर आता है मार्केट से मिल जाता है, उसको भी आप ले सकते हैं। तो ये सबसे छोटा गिलास था मेरे घर में, मैं इसी को ली क्योंकि ताकि छोटे-छोटे बिस्किट निकले। आप बड़े-बड़े जो गिलास होते हैं उनको भी ले सकते हैं, लेकिन काफ़ी बड़ा बिस्किट आपका निकलेगा। तो देखिए ऐसे ऐसे कर कर ना आपको इक्वल सभी बराबर साइज़ के निकाल लेने हैं इसमें से। और बहुत सारे बिस्किट बन जाते हैं फ्रेंड्स और टेस्ट में कोई भी कमी आपको नहीं लगेगी। एक बार आप इस तरीके से बनाकर देखिएगा तो आप इसे बार-बार बनाएंगे। देखिए इस तरह से कर लेना है हमें और एक ही बार में ये सात बिस्किट मेरे निकल गए। तो आप अगर ज़्यादा बिस्किट बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी आटा गूंथ सकते हैं, लेकिन अगर आप पहली बार ट्राई कर रहे हैं तो कम में ही कीजिएगा। जब आपको अच्छा लगे तो आप फिर और गूंद लीजिएगा, लेकिन अच्छा आपको लगेगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बिस्किट बनते हैं इसके। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने ये कर लिया है एक टाइम का। तो अब क्या करना है, आपको नाइफ़ लेना है और नाइफ़ के कोई भी साइड से आप इसे कर सकते हैं, पर काटना नहीं है आपको, कहीं आप इसे काट ही दो तो पूरा बिस्किट का शेप ही बिगड़ जाएगा। तो देखिए हल्का हल्का से आपको ऐसे करना है। आप यहाँ पर नाइफ़ की जगह स्केल होता है वो भी ले सकते हैं, या फिर एक स्टिक होती है स्टिक भी ले सकते हैं। आप कुछ भी ले सकते हैं। अगर नाइफ़ से आपको लगता है कि कहीं कट ना हो जाए तो आप स्केल या स्टिक होती है उसको भी ले सकते हैं। तो देखिए स्पून से भी आप कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से किया। अब इसको आप थोड़ा सा तिरछा करके भी कर सकते हैं। डिज़ाइन आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, लेकिन जो ये मैं डिज़ाइन बनाई थी बहुत सुंदर दिखता है और ईज़िली से बन भी जाता है और बिस्किट में बहुत उभर कर आता है ये डिज़ाइन। ये देखिए लग रहा है ना सुंदर। तो एक और मैं आपको बना के दिखा देती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए अब क्या करना है, नाइफ़ लीजिए और नाइफ़ के बैक साइड या दो किसी भी साइड से आप कर सकते हैं, बस काटना आपको नहीं है, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। काफ़ी ज़ोर से करोगे तो वो कट हो जाएगा। ये देखिए अब इसको ऐसे कर लेंगे।
कितना सुंदर दिख रहा है और बिल्कुल मार्केट जैसे बिस्किट मिलते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही दिख रहा है इसका डिज़ाइन। तो बस जी सबको कर लेना है हमें। तो मैं फ़िलहाल एक जो बैच है उसको कर रही हूँ और अब इसको हम क्या करेंगे, एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि हमें इसको बनाने में इजी पड़ जाए। फ्रेंड्स, अगर आपके पास यहाँ ओवन है तो आप इसको ओवन में भी ब्रेक कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ओवन में नहीं कर रही हूँ, थोड़े तेल में इसको हल्का हल्का सा हम इसको तलेंगे, ज़्यादा तलना नहीं है, जैसे हम पकौड़े वगैरह तलते हैं उस टाइप का हमें नहीं करना है। कम तेल में इसे हमें पकाना है और उलट पुलट कर कर आपको पकाना है, लेकिन पहले एक तरफ थोड़ा सा सिक जाए तभी इसको पलटेगा, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम होते हैं ये। बार बार अगर आप इसको पलटते रहेंगे ना तो टूटने का डर ज़्यादा रहता है। तो देखिए फूलना लग गया है और इसमें हमने कोई भी बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं किया है फ्रेंड्स, और ना ही कोई दही ना ही कोई इनो। सिंपल सा तरीका है, लेकिन इसके टेस्ट में कोई भी कमी नहीं है। बहुत ही अच्छे बिस्किट बने और इसे बनाकर आप स्टोर कर कर काफ़ी समय के लिए रख सकते हैं, अगर आपके घर में टिक जाए तो, नहीं तो खाएंगे तो तुरंत ख़त्म हो जाएगा। तो देखिए अब इसको फिर हम पलट लेंगे और फ्लेम जो है हमारा है ना वो लो रहेगा। बीच-बीच में आप इसको मीडियम, थोड़ा सा मीडियम कर सकते हैं, बट बिस्किट को लो फ्लेम में ही पकाइएगा तो अच्छे से अंदर की तरफ से वो पक जाते हैं और आपको कच्चे कच्चे से नहीं लगेंगे। बिल्कुल आपको लगेगा जैसे आप मार्केट के बिस्किट खा रहे हैं। ये देखिए कितना सुंदर इसका डिज़ाइन दिख रहा है, लेकिन मैं इसको भी निकालूंगी नहीं, वापस डाल दिया कढ़ाई में, क्योंकि मुझे लगा कि अभी शायद ये नहीं पका है, तो थोड़ा मैं इसको और पकाऊंगी। कढ़ाई में आपको लग रहा होगा कि काफ़ी ब्राउन कलर हो गया है, बट नहीं होता। इसको जब आप निकालोगे ना, निकालने के बाद इसका कलर थोड़ा सा डल हो जाता है। तो देखिए कितना सुंदर और कितना प्यारा और बिल्कुल ब्रेक हुआ हमारा बिस्किट बना है फ्रेंड्स, यानी कि तला हुआ। तो देखिए दूसरे बैच को भी आप ऐसे डालकर बना लीजिएगा। और आप देखिए इसको सर्व कर लेते हैं। ठंडा होने के बाद इसको आप सर्व करके रख सकते हैं, डब्बे में भरकर पैक कर सकते हैं और कई महीनों तक आप इसे खा सकते हैं। और फ्रेंड्स इसको जब हम अभी गरम-गरम है, जब ठंडा हो जाए जब इसको तोड़ेंगे ना तो बहुत खस्ता होता है और मतलब खाने में इतना टेस्टी होता है ना, अब मैं कैसे बताऊं, क्योंकि मैं खा ली हूँ, आपको तब पता लगेगा जब आप बनाकर खाएंगे और फिर इसकी तारीफ़ करेंगे। तो बनाकर खाएंगे तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि आपको ये बिस्किट कैसे लगे। और इजी सी रेसिपी है फ्रेंड्स, बना सकते हो आप, स्टोर करके रख सकते हैं। ये देखिए आराम से टूट भी रहा है और बहुत ही खस्ता भी बने हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बनाइए, इंजॉय कीजिए और बिस्किट का आनंद लीजिए। मिलेंगे आपसे अगली रेसिपी में, जब तक के लिए good bye and take care.